Hello everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं जो कि KGMU BSc nursing counselling के रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड है। तो काफी सारे कैंडिडेट्स के क्वेश्चंस आए हैं इस चीज के ऊपर कि हमने जो है रजिस्ट्रेशन फीस जो वो पे कर दी है या सिक्योरिटी फीस जो वो पे कर दी है, लेकिन उसके बाद जब हम लॉगिन करके देख रहे हैं, लॉगिन करके दोबारा से चेक कर रहे हैं तो वो जो है हमको फिर से पे करने का लिंक शो कर रहा है, ठीक है। और कुछ कैंडिडेट्स ऐसे भी हैं जिनको कोई भी मेल या कुछ भी ऐसा ऑफिशियली नहीं मिला है जिससे उनको कंफर्म हो पाए कि उनका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। तो देखो मैं आपको एक चीज बता दूं कि इसमें बिल्कुल भी ऐसे डरने की कोई भी जरूरत नहीं है कि आप सोचो कि आपका पेमेंट नहीं हुआ है। आपने पेमेंट कर लिया है। आपने, मैंने आपसे पहले ही बोला था जब मैंने एप्लीकेशन फॉर्म की जो वीडियो है उसमें मैंने बताया था कि जब आप पेमेंट कर दोगे तो आप स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना, ठीक है। तो आप सभी लोग जो है स्क्रीनशॉट जरूर लेकर रख लो जब आप पेमेंट कर रहे हो, और वो लिंक जो है दोबारा शो करेगा ही, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट्स को मेल आ भी गया है कि उनका सिक्योरिटी फीस का अमाउंट पे हो गया है, तो अगर आपको सपोज नहीं आया तो आपको भी आ जाएगा, थोड़ा सा वेट करो, उसमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मतलब आप इस चीज के लिए अनश्योर मत रहो कि हाँ आ, मतलब ये अगर दोबारा लिंक मुझे शो कर रहा है तो पेमेंट जो है वो नहीं हुआ है, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है, आपके पास से जो है पेमेंट डेबिट हो चुका है आपके कार्ड से, वहां पर सक्सेसफुल उसने शो कर दिया है। आप बस उसका स्क्रीनशॉट अपने पास लेकर रख लो, आपका काम जो है वो खत्म हो गया, ठीक है। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि मेरा पेमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर पेज पर सक्सेसफुल लिखकर आ गया है तो इसका मतलब है कि आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। तो सभी के साथ ऐसा हुआ है। और कुछ स्टूडेंट्स के साथ आ, मतलब ये उन्होंने ये भी बोला कि जो उनका डेट ऑफ बर्थ का ईयर है वो कंप्लीट शो नहीं कर रहा था, ठीक है। जैसे किसी का 2001 है तो खाली 200 कर रहा है, लास्ट का डिजिट शो नहीं कर रहा है, तो ये एरर सबके में आ रहा था, तो इसमें भी टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इसलिए भी आप डरना मत। और एक और चीज इंपॉर्टेंट है जो कि डोमिसाइल से रिलेटेड है, जिसमें आपके पास एनए लिख के आ रहा है, यानी कि not applicable, ठीक है। तो वो क्यों आ रहा है मैं उसका रीजन बता देता हूं। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने वो ऑप्शन सेलेक्ट करा है कि उन्होंने टेंथ और ट्वेल्थ जो है अपना यूपी से किया है, समझ आ गई बात। जब आपने ऑप्शन उसमें सेलेक्ट करा होगा तो उसमें जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है कि tenth and intermediate both from Uttar Pradesh, तो जिसने ये ऑप्शन सेलेक्ट करा है उनको डोमिसाइल के बारे में डिटेल्स देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मतलब उनका कहना बेसिकली ये है कि अगर सपोज आपने टेंथ और ट्वेल्थ उत्तर प्रदेश से ही किया है तो आपको जो है डोमिसाइल नहीं देना है, ये प्रूव करने के लिए कि आप उत्तर प्रदेश के ही बोनाफाइड रेजिडेंट हो, ठीक है। तो जिसने ऐसा ऑप्शन सेलेक्ट करा है कि tenth and twelfth both from UP, उनके में डोमिसाइल की जगह वो एनए ही शो करेगा। अगर आपने टेंथ या ट्वेल्थ या फिर दोनों ही किसी अदर स्टेट से किया होगा तो उस केस में आपको अपना डोमिसाइल जो है उसका नंबर वगैरह जो है वहां एंटर करना होगा, ठीक है। जिसमें वो ऑप्शंस आ रहे हैं तीन, मतलब चार ऑप्शंस आ रहे हैं, और उसमें लास्ट वाला जो ऑप्शन है वो शायद ये है कि not not a domicile of UP, इस तरीके से, ठीक है। तो उनके में वो पूछेगा, लेकिन जिसने टेंथ और ट्वेल्थ अपना कंप्लीट करा है यूपी से तो उनको डोमिसाइल की एंट्रीज एंटर करने की जरूरत नहीं है, इसलिए वो वहां पर एनए शो कर रहा है, तो इसमें भी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, ठीक है। बाकी एक और डाउट है कैटेगरी सर्टिफिकेट से रिलेटेड। तो ये डाउट था कि हमने जो है क्या करा है, जो उसमें सर्टिफिकेट नंबर था उसकी जगह हमने एप्लीकेशन नंबर को एंटर कर दिया है, ठीक है। वहां पे एक आवेदन क्रमांक करके आ रहा है और एक आपका शायद पता नहीं कुछ और करके आ रहा है, ठीक है। तो आपने शायद आवेदन वाला डाल दिया तो वो एप्लीकेशन नंबर डाल दिया है। तो अगर देखो ऐसा हो गया तो उसमें ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब वो आपका कॉलेज में वेरीफाई करेंगे तो वो नंबर भी आपके उसी के ऊपर होगा, आपका जो सर्टिफिकेट है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अब देखो कुछ हो भी नहीं सकता उसमें, क्योंकि आप फाइनली उसको सबमिट कर चुके हो। तो इतना ज्यादा उसके बारे में टेंस मत हो कि हमने जो हो एप्लीकेशन नंबर एंटर कर दिया, यहाँ पर हमको सर्टिफिकेट नंबर एंटर करना था, ठीक है। तो आपने अगर वो आवेदक क्रमांक जो है वो एंटर कर दिया तो इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो उससे भी वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए उसमें टेंशन मत लो। और बाकी जिनका रजिस्ट्रेशन नंबर गलत हो गया है, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नंबर अपना एप्लीकेशन फॉर्म वाला डाल दिया जो कि के जी बी एस सी एन करके है वो वाला डाल दिया, तो उनके साथ भी प्रॉब्लम है कि वो अब वो चेंज कर नहीं सकते हैं। काफी सारे स्टूडेंट्स ऐसे जिन्होंने दोबारा पेमेंट कर दी है, दोबारा रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के, लेकिन मैंने आपको बोला है पहले मेल कर लो, कल तक देख लो वो रिस्पॉन्स आता है, फिर देखते हैं अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती फिर देखेंगे कि क्या किया जा सकता है, ठीक है। तो ये कुछ आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, तो मैंने सोचा इस वीडियो में कवर कर दूं, ठीक है। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना, क्योंकि प्रॉब्लम मैक्सिमम स्टूडेंट्स के साथ आ रही है, ठीक है। तो पेमेंट से रिलेटेड मैंने डिस्कशन कर लिया कि पेमेंट में टेंशन मत लेना, अगर आपने कर दिया सक्सेसफुली आप स्क्रीनशॉट लेके रख लो बस, और वहां पे आपको दोबारा वो लिंक शो करेगा ही करेगा, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। ये कुछ डाउट्स थे जो मुझे आप सभी के साथ डिस्कस करने थे। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। Okay, so thank you and have a nice day.